नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel studywithsantosh में। हम आपके लिए लेकर आए हैं Haryana police practice set number 25। इससे पहले हम 24 Practice Set कर चुके हैं, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए और चेकआउट कीजिए और बताइए कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। इच्छापुरी गांव हरियाणा के किस ज़िले में स्थित है? तो इच्छापुरी जो गांव है वो हरियाणा के किस ज़िले में स्थित है? तो गुरुग्राम में स्थित है भाई। कहाँ पे स्थित है? गुरुग्राम में। यहाँ पर एक प्रसिद्ध मेला लगता है, इसीलिए प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो आपको कमेंट करके बताना कि वो कौन सा मेला लगता है। जो सही कमेंट करेगा उसका नाम अगली वीडियो में लिया जाएगा। हरियाणा में कौन सा क्षेत्र प्रसिद्ध है? तो हरियाणा में जो प्रसिद्ध क्षेत्र है वो हमारा ऑटोमोबाइल्स। ऑटोमोबाइल्स किस लिए प्रसिद्ध है? गुरुग्राम में हमारा मारुति का कारखाना है, मारुति का, उसकी वजह से ऑटोमोबाइल्स बहुत प्रसिद्ध है हमारे हरियाणा के अंदर। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय है एक, कुरुक्षेत्र जो विश्वविद्यालय हमारा के यू के यूनिवर्सिटी, के यू के, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1956 में। किसके द्वारा की गई थी? जो हमारे प्रथम राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने इसकी स्थापना की थी। और ये एक राज्य विश्वविद्यालय है, केंद्रीय विश्वविद्यालय भी नहीं है और निजी भी नहीं है, ये एक राज्य विश्वविद्यालय है, स्टेट यूनिवर्सिटी। हरियाणा में अक्टूबर 2015 को स्वाधार गृह स्कीम शुरू की गई, इसका क्या उद्देश्य था? तो 2015 में अक्टूबर के महीने में स्वाधार गृह योजना या स्कीम शुरू की गई, इसका उद्देश्य था महिलाओं के लिए आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा। क्या उद्देश्य था? महिलाओं के लिए आर्थिक और सामाजिक सुरक्षा। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। योजनाएं हैं, योजनाएं मोस्ट इंपोर्टेंट है, याद रखनी है आपको। प्रसिद्ध पुस्तक पृथ्वीराज रासो किसने लिखी? तो पृथ्वीराज रासो के जो रचयिता हैं, लेखक है, वो कौन है? चंद्र बरदाई। चंद्र बरदाई कौन थे? ये पृथ्वीराज चौहान के दरबारी कवि थे, चंद्र बरदाई। अगला क्वेश्चन लेंगे।
हरियाणा के अधिकतम भाग में निम्न में से किस मृदा का प्राधान्य का है? मृदा का प्राधान्य है, यानी कि किस मृदा की प्रधानता है, अधिकता है। तो वो हमारी कौन सी मृदा है? रेतीली दोमट मृदा या फिर मिट्टी। रेतीली दोमट मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है हरियाणा के अंदर, यानी कि इसकी प्रधानता है या प्राधान्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से किस जिले में कालेसर राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो कालेसर राष्ट्रीय उद्यान हमारा कहाँ पर है? यमुनानगर में। हरियाणा में दो ही राष्ट्रीय उद्यान है, कालेसर यमुनानगर में, और जो दूसरा हमारा राष्ट्रीय उद्यान है वो कौन सा है? वो है हमारा सुल्तानपुर पक्षी विहार, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान या फिर पक्षी विहार, ये गुरुग्राम में स्थित है। और जो यमुनानगर में कालेसर राष्ट्रीय उद्यान है ये लाल जंगली मुर्गों के लिए प्रसिद्ध है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा में सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में कौन सा विकल्प सही सुमेलित है? तो मित्ताथल जो है हमारा भिवानी में है, राखीगढ़ी फतेहाबाद में है, बनावली यमुनानगर में है, कुनाल कुरुक्षेत्र में है। इनमें से कौन सा सही है ये बताना आपको। तो इनमें सही है कि मित्ताथल जो है वो हमारा भिवानी के अंदर स्थित है। बनावली कहाँ पर है? यमुनानगर में नहीं है, ये हमारा फतेहाबाद में है। कहाँ पर है? फतेहाबाद में, ठीक है। और उसके बाद राखीगढ़ी जो है वो हिसार में है, कुनाल जो है हमारा वो रतिया में है। तो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित हरियाणा में जितने भी स्थल हैं वो याद रखने हैं, कौन सा कहाँ पर है। अगला क्वेश्चन लेंगे, जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा की कुल जनसंख्या है। तो हमारी जनसंख्या याद होनी चाहिए, ये क्वेश्चन आता है आपको, ऐसे लगता होगा कि ये कौन पूछता है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन एच एस एस सी अभी भी पूछती है। तीन चार क्वेश्चन इतने ईजी होते हैं कि हर कोई कर जाता है। तो ये इसका सही आंसर होगा दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार चार सौ बासठ। आंकड़ा है, डाटा है, याद रखना पड़ेगा। दो करोड़ इक्यावन लाख, दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार चार सौ बासठ। तो ऐसे भी याद कर सकते हो, दो सौ तिरपन इक्यावन चार सौ बासठ। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। सतकुंभा मेला किस जिले में लगता है? तो सतकुंभा नामक तीर्थ स्थल हमारा कहाँ पर है? सोनीपत के। कौन से गांव में? खेड़ी गुजर गांव में। तो सतकुंभा का जो मेला लगेगा वो कहाँ पर लगेगा? सोनीपत में। सोनीपत में गांव है खेड़ी गुजर, वहाँ पर लगता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, कई बार आया।
निम्न में से हरियाणा में कौन सी झील स्थित है? तो झील का नाम बताना भाई, दमदमा, कोटला, खलीलपुर। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी सभी झीलें हरियाणा में स्थित है। इनके अलावा और भी इम्पोर्टेंट झीलें हैं, जैसे बड़खल झील, करण झील। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। पहली सीएनजी डेमो ट्रेन हरियाणा राज्य में कहाँ से कहाँ तक चलाई गई? तो ये भारत की प्रथम सीएनजी ट्रेन थी भाई। कौन सी ट्रेन थी? सीएनजी। ये रेवाड़ी से रोहतक तक चली थी और ये भारत की प्रथम सीएनजी ट्रेन थी। अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा में 2011 जनगणना के अनुसार जनसंख्या का कितने प्रतिशत ग्राम्य क्षेत्रों में निवासरत है? अर्थात हरियाणा की कितनी जनसंख्या गांव में निवास करती है? तो जो हमारी ग्रामीण जनसंख्या है वो है 65.12%, यानी कि पैंसठ पॉइंट बारह प्रतिशत जो जनसंख्या है वो हमारी गांव में निवास करती है और चौंतीस पॉइंट अट्ठासी परसेंट जो जनसंख्या है वो हमारी शहरों में निवास करती है। अगला क्वेश्चन लेंगे। बासमती चावल के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध पाकर हरियाणा प्रसिद्धि पाकर हरियाणा का कौन सा जिला धान का कटोरा कहा जाने लगा? धान का कटोरा किसे का, ये मुख्य रूप से यही पूछ रहा है कि धान का कटोरा किसे कहा जाता है? तो वो कहा जाता है करनाल को। किस वजह से कहा जाता है? बासमती चावल के उत्पादन के लिए। सर्वाधिक बासमती चावल का उत्पादन कहाँ होता है? करनाल में। इस वजह से क्या कहा जाता है? धान का कटोरा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। निम्न में से किसने पंजाब विभाजन का विरोध किया था? आर्य समाज ने, हिंदू महासभा ने, जनसंघ ने। तो इन सभी ने पंजाब विभाजन का विरोध किया था। इन्होंने कहा था कि पंजाब का विभाजन नहीं होना चाहिए, टुकड़े नहीं होने चाहिए। जनसंख्या की दृष्टिकोण से देश में हरियाणा का कौन सा स्थान है? तो जनसंख्या की दृष्टि से अट्ठारहवें स्थान पर आते हैं हम। और हरियाणा भारत का सत्रहवां राज्य बना था एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को अठारहवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया गया? तो हरियाणा के अंदर जो पंचायती राज अधिनियम है वो लागू किया गया था बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। अगला क्वेश्चन लेंगे। अठारह सौ बानवे में लाहौर में हुई कांग्रेस की बैठक अधिवेशन में हिसार से किसने प्रतिनिधित्व किया था? तो हिसार से किसने किया था? लाला लाजपत राय ने। तो हिसार के एक हमारे जसराज संगीतज्ञ हुए हैं, उनका दो तीन दिन पहले स्वर्गवास हो गया है, तो हम उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करते हैं, भगवान उन्हें स्वर्ग बख्शे। बहुत ही शानदार संगीतज्ञ रहे हमारे, मेवात घराने से संबंध रखते थे और जो उनका आरंभिक जीवन है वो हिसार में बीता था और वो जगह जो है वर्तमान में फतेहाबाद में पड़ती है। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। 1909 में क्रांतिकारी आंदोलन का प्रमुख केंद्र कौन सा था? तो 1909 में क्रांतिकारी आंदोलन का प्रमुख केंद्र था अम्बाड़ा। कौन सा था भाई? अम्बाड़ा। अम्बाड़ा में जो क्रांतिकारी आंदोलन थे 1909 के टाइम पे अम्बाड़ा में होते थे ज़्यादातर। संदीप सिंह किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी से संबंधित हैं, भारतीय टीम के कैप्टन रह चुके हैं और वर्तमान में हरियाणा सरकार में खेल मंत्री के पद पर तैनात हैं। तो ये भाई बीजेपी सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है। मैं किसी पार्टी विशेष के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, जो कुछ कर रहा है उसके बारे में बोल रहा हूँ। जो सही करता है उसकी तारीफ़ करनी चाहिए और गलत का विरोध करना चाहिए। पिछली बार राजस्थान सरकार में जब बीजेपी की सरकार थी तो राज्यवर्धन सिंह राठौड़ को खेल मंत्रालय दिया गया था। अब की बार जब भारत अपने हरियाणा के अंदर बात करते हैं, हरियाणा में बीजेपी सरकार है और संदीप सिंह एक खिलाड़ी होते हुए इन्हें भी खेल मंत्रालय दिया गया है, तो वो खिलाड़ियों की चिंता करते हैं, खिलाड़ियों के बारे में समझते हैं, उनकी प्रॉब्लम समझते हैं। तो ऐसे पद जो जिससे संबंधित है उसे दिया जाता है तो बहुत अच्छी बात है। जैसे विदेश मंत्रालय के बार जो विदेश मंत्रालय भारत सरकार का, वो भी एक आईएफएस ऑफिसर के पास है, जिन्हें राज्यसभा सदस्य बनाया गया है और विदेश मंत्रालय दिया गया है। तो ऐसी पहल की है बीजेपी ने, बहुत अच्छी बात है। जिस बंदे को जिस फील्ड का नॉलेज है उसे वो मंत्रालय दिया जाता है तो उसमें बहुत अच्छा कर सकता है। कर्ण का किला कहाँ पर है? कर्ण का किला थानेसर में। थानेसर कहाँ पर? कुरुक्षेत्र में। और कर्ण झील कहाँ पर? करनाल में। तो याद रखना है, मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है कई बार इसमें कि कर्ण का किला कहाँ पर स्थित है? थानेसर में। और कर्ण झील करनाल में। अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा सरकार खेल नीति 2015 के अनुसार एशियन खेल स्वर्ण पदक विजेता को अब कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तो नई खेल नीति के अनुसार एशिया कप में जो गोल्ड मेडल जीतेगा उसे तीन करोड़ रुपए दिए जाएंगे भाई। कितने रुपए दिए जाएंगे? तीन करोड़ रुपए। और जो रजत पदक जीतेगा उसे 1.5 करोड़ यानी कि डेढ़ करोड़। और जो कांस्य पदक जीतेगा उसे पिचहत्तर लाख रुपए दिए जाएंगे। तो ये नई खेल नीति लागू की गई है 2015 में।
अगला क्वेश्चन लेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? सुमेलित कीजिए, यानी कि सही मिलान करना भाई इनका। ब्राह्मणवास में महात्मा बुद्ध की मूर्ति मिली है, अग्रोहा में सूर्यदेव की मूर्ति मिली है, फिजिलपुर में विष्णु की मूर्ति मिली है, पलवल फरीदाबाद में यक्ष यक्षिणी की मूर्ति मिली है। तो पलवल, बादल, बादर और अथीन, बादस और अथीन, पलवल, बादस और अथीन और फरीदाबाद, इन चारों में यक्ष यक्षिणी की मूर्तियाँ मिली हैं। तो इसका सही मिलान ऐसे ही होगा, एक से एक, दो से दो, तीन से तीन, चार से चार। ऐसे क्वेश्चन एच एस एस सी पूछती है। सेना अध्यक्ष दलबीर सिंह सुहाग किस जिले के रहने वाले हैं? कहाँ के रहने वाले हैं? झज्जर के। और इन्होंने करनाल के सैनिक स्कूल कुंजपुरा से अपनी शिक्षा प्राप्त की थी और उसी के बाद वहीं से वो इंडियन मिलिट्री एकेडमी में चले गए थे। इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, सुमेलित कीजिए। इसमें भी सही मिलान करना आपको। सूची एक दे रखी है और सूची दो दे रखी है। सूची एक में खनिज पदार्थ दे रखे हैं, सूची दो में क्षेत्र दे रखे हैं, वो किस क्षेत्र में मिलते हैं। तो चीनी मिट्टी, बजरी, मैग्नीज। अब इसमें आप क्या कर सकते हो, अगर आपको एक दो पता है तो भी आप सही मिलान कर सकते हो। आपको पता है मैग्नीज जो है वो महेंद्रगढ़ में पाया जाता है। आपको पता है बजरी जो है वो फरीदाबाद में पाई जाती है। आपको पता है चीनी मिट्टी गुरुग्राम में पाई जाती है। अगर एक नहीं पता, जैसे मान लो आपको खेदार नहीं पता, खेदार चूना, तो जो ऑप्शन बच गया वो अम्बाड़ा में खेदार चूना पाया जाता है। तो अगर इनमें से आपको एक दो पता हो तो भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो ऑप्शन में देखकर कि कौन सा दे रखा है कौन सा नहीं दे रखा है। तो आज की क्लास में इतना ही। कल की क्लास में अच्छा प्रदर्शन करने वाले के नाम मैं अनाउंस कर रहा हूँ। सबसे पहले नंबर पर आते हैं हमारे होनहार स्टूडेंट पूजा धारीवाल जी। उसके बाद जिक्र करते हैं हम रवि कुमार जी, रवि यादव जी, तो इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस दिया है अपना। प्रीति यादव जी ने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की है। तो जो बच्चा अच्छी परफॉर्मेंस करेगा उसका नाम अनाउंस करेंगे हम। आज की वीडियो में भी आपको कमेंट करना कि आपको 25 में से कितने मार्क्स मिले हैं। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करे बगैर नहीं जाना किसी को भी। बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आने वाली वीडियो की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।